तारानगर क्षेत्र की 29 वर्षीय महिला से शादी का झांसा देकर दुष्कर्म, महिला थाने में नामजद मुकदमा दर्ज। Churu जिले के तारानगर क्षेत्र की एक 29 वर्षीय महिला से शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। नामजद आरोपी के खिलाफ बीती रात Churu के महिला थाने में बीएनएस और एससी एक्ट की धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ। पीड़िता का पुलिस ने जिला अस्पताल में मेडिकल करवाया। महिला थाना अधिकारी करतार सिंह ने गुरुवार शाम करीब चार बजे जानकारी देते हुए बताया कि उनतीस वर्षीय महिला ने रिपोर्ट दी कि तीन साल पहले उसकी रामगढ़ के सुभाष सिंह राजपूत से जान पहचान हुई थी, जिसने शादी का झांसा देकर उसे करीब चार महीने पहले Churu बुला लिया और यहां ओम कॉलोनी में किराए के मकान में ले जाकर दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। महिला ने रिपोर्ट में बताया कि इसके बाद आरोपी ने राम मंदिर में कमरा किराए पर लिया और यहां भी शादी का झांसा देकर उसका देह शोषण करता रहा। करीब एक महीने पहले वह उससे बिना शादी करे छोड़कर चला गया। महिला थाना पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। महिला ने बताया कि वह पहले से शादीशुदा है, जिसके तीन बच्चे भी हैं। उसका पति शराब पीकर मारपीट करता था, इसलिए वह पति से अलग रह रही थी और इसी दौरान उसकी सुभाष सिंह से जान पहचान हो गई थी, जिसने शादी का झांसा देकर उसके साथ वारदात को अंजाम दिया।